नन्ही नन्ही, तुम क्या कर रही हो?
अरे बंदे, मैं तो स्टेपू खेलने जा रही थी, कुछ देर में छुटकी भी आती ही होगी।
आज तो गांव में सब लोग कॉमन सर्विस सेंटर देखने जा रहे हैं।
ये कॉमन सर्विस सेंटर तो उत्कर्ष चाचा ने खोला है ना? बहुत चर्चा है उनकी कॉमन सर्विस सेंटर की।
हाँ, अभी उनसे ही प्रेरणा लेकर कुशल भैया भी कॉमन सर्विस सेंटर खोलने का सोच रहे हैं।
लेकिन ये कॉमन सर्विस सेंटर आखिर है क्या बंदे, जिसके खुलने पर गांव में इतनी धूम है?
अरे बुद्धू, कॉमन सर्विस सेंटर डिजिटल सेवा को चलाने वाला एक केंद्र होता है। कॉमन सर्विस सेंटर मुख्य रूप से भारतीय नागरिकों तक सरकार द्वारा दी जाने वाली सुविधाओं को पहुंचाने का एक जरिया है।
तो इसके खुलने से हमारे गांव को क्या फायदा होगा?
इसके खुलने से कृषि, स्वास्थ्य, मनोरंजन, शिक्षा, बैंकिंग और वित्तीय सेवाओं के साथ साथ लोगों को अन्य सुविधाएं भी मिलेंगी। देखा जाए तो common service centre e governance का ही अभिन्न अंग है।
तो क्या कॉमन सर्विस सेंटर के खुलने पर अब गांव में ही जन्म प्रमाण पत्र, passport, Aadhaar card, PAN card, driving licence, admit card, आवेदन फॉर्म, पेंशन अप्लाई, ITR और अन्य सरकारी योजनाओं आदि के लिए आवेदन किए जा सकते हैं?
हाँ, क्यों नहीं, ये सभी कार्य तो बिजली की गति से कॉमन सर्विस सेंटर में कंप्यूटरों के माध्यम से हो सकते हैं।
कंप्यूटर ना हो गया कि जादू हो गया? मुझे भी तो बताओ कि भला कंप्यूटर से इस तरह के सारे काम कैसे हो जाएंगे?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम्हें ही नहीं, आज मैं यहाँ बैठे सभी पंचायत प्रतिनिधियों को बताऊंगा कि कंप्यूटर का महत्व क्या है।
हाँ, बंदे आपको सब बताएगा, लेकिन इससे पहले हम इस कार्यक्रम को शुरू करें, एक बार आप लोग ताली तो बजा दीजिए।
धन्यवाद धन्यवाद, आप सभी का धन्यवाद। आनंदित है मन मेरा, आनंदित है तन मेरा, आप सबका मिला इतना प्यार, खुशियों के फूल खिले अपार। सम्मान जिस जिसने दिया, आभार है उन सभी का। चलो नन्ही, आज मैं तुम्हें उत्कर्ष चाचा के कॉमन सर्विस सेंटर लेकर ही चलता हूँ।
हाँ, मैं ही नहीं, यहाँ उपस्थित सभी प्रतिनिधि उत्कर्ष चाचा के कॉमन सर्विस सेंटर चलकर देखेंगे कि आखिर ये कंप्यूटर किस तरह से हमारे जीवन को बदल रहा है।
वो देखो नन्ही, उत्कर्ष चाचा का कॉमन सर्विस सेंटर आ गया।
हाँ, तुम्हारे साथ तो वक्त का पता ही नहीं लगता वंदे, हम कितनी जल्दी पहुंच गए ना।
हाँ, चलो अंदर चलकर देखते हैं कि कॉमन सर्विस सेंटर आखिर कैसा लगता है।
हाँ, चलो चलो।
ये देखो नन्ही, अंदर कितने सारे कंप्यूटर है। इनपुट और output device, system unit, storage unit, monitor, keyboard और कई तरह के सॉफ्टवेयर भी हैं।
हाँ वंदे, वो तो मैं देख रही हूँ। यहाँ तो इतने सारे उपकरण हैं। कौन सा उपकरण किस काम के लिए है, आखिर इसका पता कैसे लगेगा? मास्टर जी तो बता रहे थे कि कंप्यूटर की सहायता से उलझने सुलझ जाती हैं, लेकिन यहाँ आकर तो मैं और उलझ गई हूँ।
हाँ, लेकिन हुआ क्या है नन्ही, मुझे भी तो बताओ कि आखिर समस्या क्या है।
समस्या ये है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि कंप्यूटर के इतने सारे उपकरण कब, कहाँ और किस तरह से उपयोग होते हैं।
अरे तो इसमें इतना परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। चलो मैं तुम्हें बताता हूँ कि कंप्यूटर आखिर है क्या और इसके कौन कौन से उपकरण होते हैं।
हाँ, और मुझे ये भी बताना कि उन उपकरणों का क्या काम होता है।
हाँ, अब मेरी बात ध्यान से सुनो।
कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जिसका उपयोग डेटा और सूचनाओं को स्टोर और प्रोसेस करने के लिए किया जाता है। यह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूजर द्वारा इनपुट किए गए डेटा में प्रक्रिया करके उसे रिजल्ट के रूप में प्रदान करता है। आसान भाषा में इस बात को समझा जाए तो कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो हमारे द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करती है। इसके पास डेटा को स्टोर, पुनः प्राप्त और प्रोसेस करने की क्षमता होती है। कंप्यूटर को दो भागों में बांटा जा सकता है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर का संबंध उन उपकरणों से है जिन्हें हम छू सकते हैं, जबकि सॉफ्टवेयर उन प्रोग्रामों को कहा जाता है जिनके द्वारा कंप्यूटर चलता है। यह समूह ही कंप्यूटर को विशिष्ट कार्य करने के लिए आज्ञा या निर्देश देते हैं।
कंप्यूटर के विभिन्न कंपोनेंट्स: इनपुट उपकरण, प्रोसेसिंग उपकरण, आउटपुट उपकरण। इनपुट उपकरण का संबंध उन उपकरणों से है जिनका उपयोग कंप्यूटर में डेटा, इंस्ट्रक्शंस या सूचना डालने के लिए किया जाता है। इस तरह के उपकरणों में mouse, keyboard, pen drive, CD, microphone, joystick. Keyboard और माउस प्राथमिक इनपुट उपकरण हैं। गौर से देखें तो कीबोर्ड बहुत हद तक टाइपराइटर की तरह ही है। ये कहना गलत नहीं होगा कि कीबोर्ड टाइपराइटर का ही एडवांस वर्जन है। बदलते हुए समय के साथ कीबोर्ड में भी तरह तरह के बदलाव हुए हैं। आज इनमें जरूरत के अनुसार कई अतिरिक्त कीज जोड़ी जा रही हैं। आज के कीबोर्ड में नियमित कीज के अतिरिक्त न्यूमरिक की और कुछ स्पेशल कीज भी होती हैं, जैसे key navigation, editing, directional, function और एस्केप आदि। चलिए कुछ प्रमुख कीज के उपयोगों को समझते हैं। न्यूमरिक की पैड कैलकुलेटर की तरह नंबर दर्ज करने आदि कार्यों में सहायक है, जबकि नेविगेशन की का उपयोग किसी पेज को कंप्यूटर मॉनिटर पर देखने के लिए किया जाता है। पेज अप की किसी प्रोग्राम में कर्सर और स्क्रीन पर हिस्सों को ऊपर मूव करने में सहायक है। पेज डाउन की किसी प्रोग्राम में कर्सर और स्क्रीन पर हिस्सों को नीचे की तरफ मूव करने में सहायक है। होम की का उपयोग कर्सर को किसी डॉक्यूमेंट के शुरुआती हिस्से में ले जाने के लिए किया जाता है। एंड की कर्सर को किसी प्रोग्राम में पाठ्य की अंतिम लाइन पर ले जाने में सहायक है। एडिटिंग कीज किसी डॉक्यूमेंट में पाठ की एडिटिंग में सहायक है।
इंसर्ट की अधिकांश पाठ्य एडिटिंग प्रोग्राम्स में इंसर्ट करने और पाठ्य को ओवरराइटिंग करने के मध्य टॉगल करने में सहायक है। डिलीट की का उपयोग किसी प्रोग्राम में किसी कैरेक्टर को हटाने या मिटाने में होता है। बैकस्पेस का उपयोग किसी पाठ्य एडिटिंग प्रोग्राम में किसी एक कैरेक्टर को बाईं तरफ से डिलीट करने में होता है। डायरेक्शनल की का उपयोग कर्सर को ऊपर, नीचे, बाएं या दाएं मूव करने के लिए होता है, जैसे कि अप एरो की कर्सर को ऊपर ले जाती है जबकि डाउन एरो की कर्सर को नीचे ले जाती है। बाईं एरो की कर्सर को बाईं तरफ और दाईं एरो की कर्सर को दाईं तरफ लेकर जाती है। फंक्शनल कीज सक्रिय प्रोग्राम के अनुसार सौंपे गए कार्यों को पूरा करने में सहायक है। एस्केप का उपयोग प्रोग्राम्स में वर्तमान में सक्रिय प्रक्रिया को समाप्त करने के लिए होता है। कंट्रोल और ऑल्टरनेट कीज को फंक्शन मॉडिफायर कीज के रूप में जाना जाता है। ये की अधिकांश प्रोग्राम में किसी विशिष्ट क्रिया या माउस फंक्शन को परिवर्तित करती है या बढ़ाने का काम करती है। विंडोज की विंडोज स्टार्ट मेन्यू को एक्टिवेट करने का काम करती है।
कीबोर्ड तो अपने आप में दुनिया को बदलने की क्षमता रखता है ना? अगर कीबोर्ड में ये सारे बटन ना हो तो क्या हमारी दुनिया आज वैसी होती जैसी दिख रही है?
नहीं, बिल्कुल नहीं होती। कीबोर्ड तो विज्ञान का चमत्कार ही है।
अच्छा, मुझे ये बताओ कि आखिर ये क्या रखा हुआ है जिसकी लंबी सी पूंछ निकली हुई है?
अरे, इसको माउस कहते हैं।
माउस? अरे माउस का मतलब तो चूहा होता है ना? कंप्यूटर में माउस का क्या काम है?
माउस के कारण ही तो कंप्यूटर पर काम करना आज इतना सरल और सुविधाजनक हो गया है।
बातें ना बनाओ वंदे, तुम मुझे ये बताओ कि माउस का आखिर काम क्या है?
ओहो, अच्छा बताता हूँ, ध्यान से सुनो।
माउस किसी सांकेतिक डिवाइस की तरह काम करता है।
इसका उपयोग कंप्यूटर स्क्रीन पर किसी आइटम को पॉइंट करने और इंटरैक्ट करने के लिए किया जाता है। इसको मूव करते ही स्क्रीन पर एक छोटा सा एरो निर्देशानुसार मूव करता है। तकनीकी भाषा में इस एरो को पॉइंटर के नाम से जाना जाता है। कंप्यूटर को डेटा या इंस्ट्रक्शंस प्रदान करता है। माउस में आमतौर पर दो बटन और एक पहिया होता है। यह पहिया स्क्रॉल व्हील के नाम से जाना जाता है, जिसका उपयोग डॉक्यूमेंट्स और वेब पेज पर आसानी से मूव करने के लिए किया जाता है। माउस के बाएं बटन का उपयोग किसी प्रोग्राम को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। बाएं बटन पर ही डबल क्लिक करके आप प्रोग्राम के अंदर तक पहुंच सकते हैं। माउस की दाएं बटन को क्लिक करने पर कई तरह के विकल्प आते हैं। आप इस बटन पर क्लिक कर इंडेक्स मेन्यू को खोल सकते हैं।
माउस सुनने में तो चूहे जैसा छोटा नाम लगता है, लेकिन इसके काम कितने सारे हैं।
हाँ, एकदम सही कहा तुमने।
अच्छा वंदे, मुझे ये बताओ कि बाकी सारे जो उपकरण दिखाई दे रहे हैं इनका क्या काम है? इतने सारे उपकरणों की आवश्यकता क्या हर कंप्यूटर को पड़ती है?
नहीं नन्ही, कंप्यूटर के कुछ मूल उपकरण होते हैं और बाकी उपकरण हम आवश्यकता अनुसार लगाते हैं। चलो मैं एक एक करके बताता हूँ कि यहाँ रखे सभी उपकरण कौन कौन से हैं।
प्रोसेसिंग डिवाइस। प्रोसेसिंग डिवाइस का काम किसी कंप्यूटर में सूचना या डेटा के स्टोरेज और सेविंग से जुड़ा होता है। सूचना कंप्यूटर के प्रोसेसर CPU के द्वारा प्रोसेस होती है, जिसे कंप्यूटर की मेमोरी या रैम सेव कर लेती है। आउटपुट डिवाइस, इसका संबंध ऐसे उपकरणों से है जिनका उपयोग कंप्यूटर में परिणामों को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। इसमें मुख्य तौर पर मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, हेडफोन्स और प्रोजेक्टर आदि आते हैं। मॉनिटर। मॉनिटर्स दो प्रकार के होते हैं, कैथोड रे ट्यूबल एवं flat panel displays. Printer. Printer का काम सॉफ्ट डेटा को हार्ड डेटा में बदलने का है। सॉफ्ट कॉपी एक इमेज या टेक्स्ट फाइल होती है जिसे केवल स्क्रीन पर ही देखा जा सकता है, जबकि हार्ड कॉपी प्रिंटेड स्वरूप में होती है।
स्पीकर। स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है। इसका उपयोग आवाज को आवश्यकता अनुसार गति से सुनने के लिए किया जाता है। हेडफोन। इनका काम भी स्पीकर्स के समान आवाज को सुनने के लिए ही किया जाता है, लेकिन इन्हें कानों के ऊपर पहना जाता है, जिससे एक बार में केवल एक ही व्यक्ति इसकी आवाज को सुन सके और बाकी लोगों को शोर शराबे से कोई दिक्कत ना हो। प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर की सहायता से किसी कंटेंट, इमेज, फाइल, वीडियो आदि को बड़ी स्क्रीन पर देखा जा सकता है। आमतौर पर इसका उपयोग मीटिंग्स, प्रेजेंटेशंस, प्रदर्शनी या जनसंचार कार्यों के लिए होता है।
इतना सब कुछ है कंप्यूटर में जानने लायक। मुझे तो लगता है कि कोई नोटबुक लेकर ही आना चाहिए था।
<laughs> हाँ क्यों नहीं, वैसे तुम्हारा कसूर थोड़ी है, तुम तो वैसे भी भुलक्कड़ हो, तुम्हारे पास कंप्यूटर मेमोरी थोड़ी है।
भुलक्कड़ तो मैं हूँ नहीं वंदे। खैर, मुझे ये बताओ कि कंप्यूटर की कौन सी मेमोरी आ गई अब? क्या कंप्यूटर भी सब कुछ याद रखता है?
याद रखना ही तो कंप्यूटर का मुख्य गुण है नन्ही। चलो मैं तुम्हें बताता हूँ कि कंप्यूटर मेमोरी आखिर है क्या।
कंप्यूटर मेमोरी। कंप्यूटर मेमोरी का काम कंटेंट को स्टोर करने का है। कंप्यूटर की मेमोरी को दो भागों में बांटा जा सकता है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी को रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है, जिसे आम बोलचाल की भाषा में लोग रैम कहते हैं। कंप्यूटर की गति रैम पर ही आधारित होती है। डेटा और निर्देश रैम में स्टोर होते हैं और यहीं से ये सीपीयू तक प्रोसेसिंग के लिए जाते हैं। आसान भाषा में कहा जाए तो रैम में ही सभी तरह के प्रोग्राम स्टोर होते हैं। प्रोसेसर के बहुत पास रहने वाली कैच मेमोरी भी रैम का ही हिस्सा होती है। प्रोसेसिंग स्पीड को बढ़ाने में इसका योगदान है।
इन सभी विशेषताओं के बाद भी प्राइमरी मेमोरी सीमित होती है, इसलिए सेकेंडरी मेमोरी की आवश्यकता पड़ती है। सेकेंडरी मेमोरी के सहारे असीमित डेटा को स्टोर किया जा सकता है। कोई डेटा या प्रोग्राम जिसे सेकेंडरी मेमोरी में रखा जाता है उसे रैम के द्वारा कॉपी किया जा सकता है।
हाँ, तो मुझे ये बताओ कि इसमें आखिर डेटा किस प्रकार से स्टोर होता है?
कंप्यूटर पर करोड़ों तरह की जानकारियां होती है, लेकिन कमाल की बात है कि इन सभी जानकारियों को कंप्यूटर केवल 2 डिजिट्स के माध्यम से ही स्टोर करता है। चलो मैं इसके बारे में तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
कंप्यूटर की मेमोरी में डेटा इस तरह से स्टोर होता है। कंप्यूटर पर करोड़ों तरह की जानकारियां होती हैं, लेकिन कमाल की बात यह है कि इन सभी जानकारियों को कंप्यूटर केवल 2 डिजिट्स के माध्यम से ही स्टोर करता है। जी हाँ, सिंगल बाइनरी डिजिट जो कि 1 या 0 ही होते हैं, कंप्यूटर उसे ही बिट करता है। एनिमेशन। निम्न तालिका बिट्स और बाइट्स के मध्य के संबंध को समझाने में सहायक है। 1 bite 8 bits, 1 kilobytes 1024 bytes, 1 megabyte 1024 kilobytes, 1 gigabyte 1024 megabyte.
अच्छा, अभी तक तुमने जो पूछा वो हार्डवेयर के बारे में पूछा। चलो मैं तुम्हें सॉफ्टवेयर के बारे में भी बता देता हूँ।
अब भला सॉफ्टवेयर क्या है?
कंप्यूटर हार्डवेयर को नियंत्रित करने के लिए दिए जाने वाले निर्देशों को सॉफ्टवेयर कहते हैं। एक तरह से कहा जाए तो सॉफ्टवेयर निर्देशों का सेट है जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है और कैसे करना है। तुम्हें ऐसे समझ नहीं आएगा, रुको मैं तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
सॉफ्टवेयर के प्रकार। सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ये ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो कि विशिष्ट कार्यों को करने में सहायक होते हैं। उदाहरण के लिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और open office draw application software आदि।
ऐसे प्रोग्राम जो किसी सीधे कंप्यूटर के हार्डवेयर से जुड़े रहते हैं उन्हें सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं। किसी कंप्यूटर को चलाने के लिए जिस ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता होती है उसे सिस्टम सॉफ्टवेयर कहा जाता है।
इतने सारे उपकरण, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर आदि मिलकर कंप्यूटर बनाते हैं। माना कंप्यूटर बहुत सारे कामों में उपयोगी भी है, लेकिन फिर भी प्रश्न ये है कि ये इतना लोकप्रिय क्यों है?
रुको, मैं तुम्हें कंप्यूटर के लाभ के बारे में भी विस्तार से बताता हूँ।
चलिए इसको विस्तार से समझते हैं। कंप्यूटर के फायदे। गति। कंप्यूटर की सबसे बड़ी विशेषता यही है कि ये किसी भी मुश्किल काम को बहुत ही आसान कर देता है। ये आश्चर्यजनक गति से किसी भी तरह के काम को कर सकता है। स्टोर करने की क्षमता। कंप्यूटर के पास डेटा स्टोर करने की क्षमता होती है। कितना ही पुराना मामला क्यों ना हो, एक बार जो इसमें सुरक्षित हो गया वो तब तक खत्म नहीं होता है जब तक उसे स्वयं हम खराब, नष्ट या मिटा नहीं देते। शुद्धता। इंसान के मुकाबले कंप्यूटर बहुत ही कम गलतियां करता है, इसलिए इसके हर काम बिना गलती के होते हैं। समय की बचत। आज के युग में लगभग सभी लोग अपना समय बचाना चाहते हैं। ऐसे में उनके लिए कंप्यूटर का उपयोग करना बहुत जरूरी होता जा रहा है। मनोरंजन। कंप्यूटर अपने आप में मनोरंजन का भंडार है। आप इसमें गेम खेल सकते हैं, फिल्म देख सकते हैं, गाने सुन सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। पर्यावरण के लिए फायदेमंद। कंप्यूटर ने हम सभी को डिजिटल दुनिया से जोड़ा है। डिजिटल होने का सबसे बड़ा फायदा हमारे पर्यावरण को हो रहा है। पहले की अपेक्षा अब संसाधनों का दोहन कम हो रहा है। उदाहरण के लिए पेपर, स्याही और प्रिंटिंग मटेरियल की जरूरत पहले से कम हो गई है। पैसों की बचत। कंप्यूटर आर्थिक तौर पर हमारे लिए लाभकारी है। आज कई ई सुविधाओं का लाभ हम घर बैठकर उठा सकते हैं। इसके लिए कोई अलग से फीस या चार्ज आदि नहीं देना होता है।
मैं तुम्हारी सारी बातों को समझ गई, लेकिन इतने सारे उपकरणों को आखिर लगाया कैसे जाता है? कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए चरण क्या हैं?
कंप्यूटर को कनेक्ट करने के चरण, वाह, ये तो तुमने बहुत अच्छा सवाल किया नन्ही। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में बता देता हूँ।
कंप्यूटर को कनेक्ट करने के चरण। चरण 1, कंप्यूटर को किसी डेस्क या किसी सुरक्षित स्थान पर रखें। सिस्टम यूनिट को मॉनिटर के निकट रखें। सिस्टम यूनिट के पिछले भाग में विभिन्न उपकरणों को जोड़ने के लिए कनेक्शन स्लॉट्स दिए गए होते हैं। चरण 2, सिस्टम यूनिट के वीडियो पोर्ट को VGA port कहा जाता है। VGA cable के एक सिरे को सिस्टम यूनिट के वीडियो पोर्ट से जोड़ना है और दूसरे सिरे को मॉनिटर से जोड़ना है। चरण 3, कीबोर्ड को सिस्टम यूनिट के साथ जोड़ने के लिए सिस्टम यूनिट में उचित पोर्ट पर कनेक्ट करें। चरण 4, माउस को कनेक्ट करने के लिए कनेक्टर को सिस्टम यूनिट में उचित पोर्ट पर कनेक्ट करें। चरण 5, इसी प्रकार कंप्यूटर से प्रिंटर को कनेक्ट करने के लिए सिस्टम यूनिट में उचित पोर्ट से जोड़ें। कंप्यूटर को मुख्य इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड से जोड़ने के चरण। चरण 1, एक पावर सप्लाई केबल को सिस्टम यूनिट के पावर सप्लाई प्लग में जोड़ना है और दूसरे केबल को मॉनिटर के पावर सप्लाई पोर्ट से जोड़ना है। चरण 2, दोनों केबल्स को स्विच बोर्ड या प्रदान किए गए यूपीएस के पावर प्लग्स में जोड़ना है।
ठीक है, इस तरह से हमारे कंप्यूटर के सभी डिवाइस कनेक्ट हो गए। अब ये बताओ कि कंप्यूटर को स्विच ऑन करने के चरण क्या हैं?
हाँ, ध्यान से सुनो।
कंप्यूटर को स्विच ऑन करने के चरण। चरण 1, सिस्टम यूनिट और मॉनिटर दोनों की पावर सप्लाई वाले स्विच को ऑन करना है।
चरण 2, सिस्टम यूनिट की पावर बटन को दबाना है। चरण 3, मॉनिटर को इसकी पावर बटन दबाकर स्विच ऑन करना है। चरण 4, कुछ लम्हों के इंतजार के बाद मॉनिटर पर डिस्प्ले दिखाई देने लगा। आप देख सकते हैं कि सभी सॉफ्टवेयर लोड हो गए हैं। आपका कंप्यूटर उपयोग के लिए तैयार है।
वाह वंदे, तुम तो बहुत समझदार हो। अच्छा, ये बताओ कि कंप्यूटर पंचायत स्तर पर किस तरह से अपनी भूमिका निभा रही है?
चुनौतीपूर्ण भौगोलिक संरचनाओं के कारण जम्मू कश्मीर में ग्राम स्तर पर संचार करना या वहां सेवाएं प्रदान करना बहुत मुश्किल कार्य है, लेकिन कंप्यूटर ने आज हर गांव को डिजिटल संचार के माध्यम से एक दूसरे से जोड़ दिया है। किसी भी तरह की सेवा, सहायता और सूचना गांवों तक बहुत आसानी से पहुंच रही है। आज ग्रामीण क्षेत्रों में भी साइबर कैफे खुल रहे हैं और लोग घर बैठे ही आवेदन, अद्यतन, शुल्क व नामांकन आदि का लाभ उठा रहे हैं। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में भी विस्तार से बताता हूँ।
डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के अंतर्गत जम्मू कश्मीर के पंचायतों का कंप्यूटरीकरण हो रहा है, जिससे कई लाभ हो रहे हैं। ग्राम पंचायत स्तर तक लोगों को ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी मिल रही है। पंचायत स्तर पर सरकारी कार्यालयों में internet, video conferencing, wifi, messaging आदि सुविधाएं मिल रही हैं। अबाधित बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित हो रही है। जिला एवं पंचायत स्तर पर प्रशिक्षित कार्मिकों को संसाधन मिल रहे हैं। मांग के अनुसार ग्राम पंचायत स्तर तक सुरक्षित क्लाउड ढांचा दिया जा रहा है। राष्ट्रीय आंकड़ों, केंद्र राज्य डाटा स्टोरों और अन्य डाटा स्टोरों का एकीकरण हो रहा है। विभिन्न आर्थिक, सामाजिक वर्गों को डिजिटल माध्यमों से जोड़ा जा रहा है।
अच्छा वंदे, मुझे ये बताओ कि आखिर ये टैबलेट क्या है? मास्टर जी इसके बारे में हमें कल पढ़ाने वाले हैं।
देखो, ये जो यहाँ रखा हुआ है ये टैबलेट है। ये एक प्रकार से मोबाइल और कंप्यूटर का मिश्रण है। इस गैजेट का स्क्रीन साइज 5 इंच और 8 इंच के बीच में होता है। देखा जाए तो यह स्मार्टफोन के फीचर्स से काफी मेल खाता है। हालांकि आमतौर पर टैबलेट में कॉल या SMS की सुविधा नहीं होती, लेकिन अब कई टैबलेट ऐसे भी आ गए हैं जिसमें सिम इंसर्ट करने की सुविधा होती है और कॉलिंग का काम किया जा सकता है।
मुझे इसके बारे में विस्तार से बताओ वंदे।
हाँ, ध्यान से सुनो।
टैबलेट्स और उसके प्रकार। बड़ी स्क्रीन के चलते टैबलेट पर गेमिंग, मूवी और ऑफिस के अन्य काम किए जा सकते हैं। आमतौर पर इनकी इंटरनल मेमोरी अधिक होती है और इसका ज़्यादातर इस्तेमाल मल्टीमीडिया, वीडियो देखने, ई-बुक्स पढ़ने और इंटरनेट इस्तेमाल करने के लिए होता है। सामान्य तौर पर टैबलेट मिनी कंप्यूटर की तरह होता है। टैबलेट में लैपटॉप की तरह एक्सटर्नल कीबोर्ड चलाने की भी सुविधा मिलती है। टैबलेट्स के प्रकार। बुकलेट। बुकलेट में दोनों ओर टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है। डिवाइस में हैंडराइटिंग पहचानने वाला सॉफ्टवेयर भी होता है। इसकी सहायता से कागज के समान भी लिखा जा सकता है। स्लेट। इसका उपयोग आमतौर पर मनोरंजन के लिए होता है। मूवीज देखने, वेब ब्राउजिंग करने, वीडियोस देखने, वीडियो कॉल्स और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए किया जाता है। कन्वर्टेबल। ये देखने में लगभग परंपरागत लैपटॉप की तरह लगते हैं, लेकिन इनका 180 डिग्री तक घूमने वाला टच स्क्रीन डिस्प्ले इन्हें खास बनाता है। हाइब्रिड। ये स्लेट और कन्वर्टेबल टैबलेट्स के शानदार फीचर्स का मिश्रण होता है। हाइब्रिड टैबलेट्स के साथ एक अलग होने योग्य कीबोर्ड भी आता है। इसे पीसी में बदला जा सकता है। रग्ड। इस प्रकार के टैबलेट पीसी उनके लिए लाभकारी होते हैं जिन्हें कठोर माहौल में काम करना होता है। ये अपने इंटरनल हार्ड ड्राइव रक्षा कवच के कारण लंबे समय तक चल सकते हैं।
इन उपकरणों को आखिर किस प्रकार से चार्ज किया जाता होगा वंदे?
इन उपकरणों को चार्ज करना बहुत आसान है। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में बताता हूँ।
डिवाइस को पहली बार उपयोग में लाने से पहले उसकी बैटरी को कम से कम 6 से 8 घंटे या पूरी तरह से चार्ज होने दें। टैबलेट की बैटरी इस तरह करें चार्ज। चरण 1, केबल को चार्जिंग हेड में ध्यान से डालें और हेड को एसी आउटलेट में डालें। चरण 2, जब डिवाइस पूरी तरह चार्ज हो जाए, चार्जिंग प्लग को निकाल लें। पावर सेव मोड और लॉक स्क्रीन। डिवाइस में पावर सेव करने के लिए आप पावर सेव बटन का उपयोग कर सकते हैं।
इसके उपयोग से स्क्रीन लॉक स्क्रीन मोड में चला जाएगा और ऊर्जा की बचत होगी। डिवाइस को रीएक्टिवेट करने के लिए इसी प्रक्रिया को दोहराएं।
अच्छा, इन्हें बंद किस तरह से किया जाता है वंदे?
चलो मैं तुम्हें डिवाइस को बंद करने के स्टेप्स भी बता देता हूँ।
डिवाइस को बंद करने के स्टेप्स। पावर बटन को कुछ सेकंड्स के लिए दबाएं। एक मेन्यू दिखाई देगा जो कि आपसे पूछेगा कि क्या आप पावर ऑफ करना चाहते हैं।
अच्छा वंदे, मुझे ये बताओ कि ये भला टास्क बार और स्टार्ट बटन क्या है?
नीचे की ओर वाली बार को टास्क बार कहा जाता है। टास्क बार पर कई तरह के आइकॉन्स और शॉर्टकट्स होते हैं। यहाँ आप चल रहे समस्त एप्लीकेशंस और प्रोग्राम्स को आइकॉन्स के रूप में देख सकते हैं। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में विस्तार से बता देता हूँ।
टैबलेट को टर्न ऑफ करने के लिए पावर ऑफ कर दें। Task bar screen. Task bar पर कई तरह के आइकन्स और शॉर्टकट्स होते हैं। यहाँ आप चल रहे समस्त एप्लीकेशंस और प्रोग्राम्स को आइकन्स के रूप में देख सकते हैं। ये इन आइकन्स के द्वारा कंप्यूटर में कई एप्लीकेशंस और प्रोग्राम्स को एक्सेस करने में सहायता प्रदान करता है। इतना ही नहीं, टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे कई प्रोग्राम्स के मध्य स्विच करने की सुविधा प्रदान करता है। कई बार एक समय में कंप्यूटर पर कई प्रोग्राम्स चल रहे होते हैं। ऐसे में टास्क बार पर समस्त आइकन्स के लिए पर्याप्त स्थान नहीं होता है, इसलिए यह एक प्रकार के आइकन्स को एक साथ जोड़ देता है। Start button. Start button से आप प्रोग्राम्स और अन्य सिस्टम यूटिलिटीज से संबंधित कार्य कर सकते हैं। स्टार्ट मेन्यू में कंट्रोल पैनल के उपयोग से विभिन्न हार्डवेयर्स और सॉफ्टवेयर्स की सेटिंग्स को बदला जा सकता है। किसी भी प्रकार की सहायता के लिए स्टार्ट मेन्यू में हेल्प और सपोर्ट मेन्यू का उपयोग कर सकते हैं। एक क्लिक के द्वारा कंप्यूटर को शट डाउन, लॉग ऑफ या रीस्टार्ट कर सकते हैं।
तुम्हें मालूम है कि सिस्टम के डेट और टाइम की सेटिंग भी की जा सकती है?
नहीं, मुझे इसके बारे में नहीं मालूम।
चलो मैं तुम्हें इसके बारे में बता देता हूँ।
सिस्टम के डेट और टाइम के स्टेप्स।
चरण 1, टाइम पर क्लिक करें। एक क्लॉक और कैलेंडर सामने आ जाएगा। चरण 2, डेट और टाइम सेटिंग बदलने के लिए लिंक पर क्लिक करें। चरण 3, डेट और टाइम चेंज के ऑप्शन पर क्लिक करें। चरण 4, इसके बाद डेट और टाइम सेट करें। चरण 5, किए गए परिवर्तनों को सेव करने के लिए ओके को क्लिक करें और डेट और टाइम बॉक्स पर वापस आ जाएं। चरण 6, किए गए परिवर्तनों को सेव कर लें। टाइम डायलॉग बॉक्स पर ओके क्लिक करें और डायलॉग बॉक्स को बंद कर दें। डेस्कटॉप और डिस्प्ले सेटिंग्स। कंप्यूटर को लॉग ऑन करने पर दिखाई देने वाले क्षेत्र को डेस्कटॉप डिस्प्ले कहा जाता है। आइकन्स के पीछे का चित्र वॉलपेपर या डेस्कटॉप बैकग्राउंड कहलाता है। जब आप कंप्यूटर को कुछ देर तक उपयोग नहीं करते हैं तब चित्रों का या टेक्स्ट का एक एनिमेशन स्क्रीन पर चलने लगता है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। डेस्कटॉप बैकग्राउंड को बदलना। आप अपने कंप्यूटर के वॉलपेपर या डेस्कटॉप बैकग्राउंड को अपनी पसंद या आवश्यकता के अनुसार बदल सकते हैं। चरण 1, डेस्कटॉप पर खाली जगह पर राइट क्लिक करें। चरण 2, मेन्यू में पर्सनलाइज के ऑप्शन पर जाएं।
चरण 3, अब डेस्कटॉप बैकग्राउंड के लिंक पर क्लिक करें। चरण 4, अपनी पसंद के किसी चित्र को चुनें और इसे अपने डेस्कटॉप बैकग्राउंड के तौर पर सेट करें। चरण 5, किए गए परिवर्तन को सेव करने के लिए सेव चेंजेस बटन को क्लिक करें। स्क्रीन सेवर को सेट करने के स्टेप्स। चरण 1, डेस्कटॉप पर खाली जगह पर राइट क्लिक करें। चरण 2, पर्सनलाइज के ऑप्शन पर जाएं। चरण 3, स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें। चरण 4, screen saver drop down menu पर क्लिक करें और लिस्ट में मनचाहे स्क्रीन सेवर का चयन करें। चरण 5, वेट कॉम्बो बॉक्स में से मिनटों को चयन करने के बाद समय का चयन करें। चरण 6, स्क्रीन सेवर को देखने के लिए प्रीव्यू बटन को क्लिक कर सकते हैं। चरण 7, स्क्रीन सेवर को लगाने के लिए अप्लाई पर क्लिक करें। चरण 8, किए गए परिवर्तनों को सेव करने के लिए ओके के बटन पर जाएं। फाइल और फोल्डर। कोई भी जानकारी जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम या किसी प्रोग्राम को ऑपरेट करने के लिए कंप्यूटर में उपलब्ध है उसे फाइल कहते हैं। ये कुछ भी हो सकता है, जैसे कि कोई डॉक्यूमेंट, इमेज, म्यूजिक या मूवी आदि। कई फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए फोल्डर की आवश्यकता पड़ती है। किसी फाइल या फोल्डर को कंप्यूटर की किसी भी ड्राइव पर या डेस्कटॉप पर बनाया जा सकता है। हालांकि ये बहुत ही जिम्मेदारी भरा काम है। किसी फाइल या फोल्डर को तैयार करने के लिए कई बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे फाइल का उद्देश्य, फाइल का कंटेंट, फाइल का साइज आदि। किसी ड्राइव पर फोल्डर बनाने के चरण। चरण 1, स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। ऐसा करते ही स्टार्ट मेन्यू पॉप होगा। चरण 2, कंप्यूटर को क्लिक करें जिससे कंप्यूटर विंडो या विंडो एक्सप्लोरर प्रदर्शित हो। चरण 3, आइकॉन पर क्लिक करें। इससे डी ड्राइव में क्या कुछ है दिखाई देगा। चरण 4, नए फोल्डर को बनाने के लिए क्लिक करें। चरण 5, आपने जो भी नया फोल्डर बनाया है उसको नाम दें। चरण 6, डेटा अगर बहुत अधिक है तो आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं। फोल्डर को ओपन करने के चरण। चरण 1, फोल्डर का चयन करें और ओपन करें। चरण 2, फोल्डर में खाली जगह पर राइट क्लिक करें और पहले न्यू को सेलेक्ट करें। चरण 3, पॉपअप मेन्यू में फोल्डर को सेलेक्ट करें, नया फोल्डर बन जाएगा। चरण 4, डी ड्राइव के कंटेंट को देखने के लिए लोकल डिस्क के आइकन पर क्लिक करें। चरण 5, जिस फोल्डर को आप ओपन करना चाहते हैं उस पर डबल क्लिक करें। चरण 6, फोल्डर के अंदर यदि आप किसी फाइल या सब फोल्डर को ओपन करना चाहते हैं तो उन पर डबल क्लिक करें।
आज तो मुझे कंप्यूटर के बारे में कितना कुछ मालूम हुआ वंदे।
अभी तो बहुत कुछ जानना बाकी है नन्ही।
हाँ, मुझे सब बताना वंदे।
हाँ, मैं बताऊंगा, लेकिन चलो तब तक हम लोग स्टेपू खेलने चलते हैं। अब तो रमन हलवाई की दुकान से सुदीप भी रसगुल्ले लेकर आ गया होगा। आज उसका जन्मदिन है ना। चलो, नहीं तो सारी मिठाई खत्म हो जाएगी।
अरे रसगुल्ले तो मुझे अति प्रिय हैं, तुम तो जानते ही हो इस बारे में।
हाँ, इसलिए तो कह रहा हूँ, चलो जल्दी चलो।